जल्द ही सोनी टीवी के रियालिटी शो जलक दिखलाजा सीजन 11 को उसका विनर मिलने वाला है शो को लेकर लंबे वक्त से कई खबरे आ रही हैं इस रियालिटी शो में शोयब इब्राहिम, मनीशा रानी, धनश्री वर्मा, श्री रामा चंद्रा, अद्रीजा सिन्हा और शिव ठाकरे टॉप सिक्स में आये थे जिसके बाद मनीशा शोयब टॉप फाइव फाइनलिस्ट बन चुके हैं जिहां, मनीशा और शोयब टॉप फाइव में अपनी जगा सुरक्षित कर चुके हैं खबरे आ रही हैं कि शिव ठाकरे शो से हो गए हैं ऐलिमिनेट शिव ठाकरे फाइनलिस्ट नहीं बन पाए ये खबर एक लीडिंग मीडिया हाउस ने दी एक लीडिंग मीडिया हाउस ने बताया कि शिव एलिमिनेट हो गए हैं और वो शोयब मनीशा से हार कर बेहद डिसपॉइंटेड हैं इस लीडिंग मीडिया हाउस ने कहा कि शिव की जड़नी में अपस इन डाउंस आए शिव ने अपनी जर्णी को enjoy किया लेकिन क्यूंकि ये competition है और कोई एक ही show का winner बन सकता है मीडिया हाउस ने कहा कि शिव बाहर हो गए और वो इस बात से काफी निराश है इस मीडिया हाउस ने कहा हाला कि शिव ने अब भी हिम्मद बनाई हुई है बात अगर जलक दिखला जाकी करें तो बता दें कि जलक के फिनाले में बहुत से सितारू का जमावड़ा लगेगा मेकर्स ने फिनाले के लिए कुछ बड़ा ट्विस्ट प्लान किया हुआ है और ये फिनाले दो मार्च को होने वाला है हाला कि अभी फिनाले की डेट भी पूरे तरीके से कनफर्म नहीं है दोहरादें की लीडिंग मीडिया हाउस के हिसाब से शिव हो चुके हैं एलिमिनेट और इस बात से तूट गया है रियालिटी शो कंटेस्टेंट का दिल फाइनल कॉट निउस्टेस